होता क्या है, ध्याता में ध्येय के गुण आने लगते हैं। ध्याता कौन है? जो ध्यान करता है। ध्येय कौन है? जिसका ध्यान किया जाता है। यदि आप प्रतिदिन उठते बैठते रावण का ध्यान किया कीजिए तो क्या होगा? रावण के संस्कार आप में आने शुरू हो जाएंगे। हमारी संस्कार विधि में क्या सिखाया जाता है कि गर्भवती माताओं को अपने कक्ष में महापुरुषों का चित्र रखना चाहिए, क्योंकि माँ जो सोचती है उसके गर्भस्थ शिशु के अंदर भी वही विचार आते हैं। जो बच्चा छोटा होता है, भले ही दो साल का हो चाहे क्यों ना हो, उसके आसपास का जैसा परिवेश होता है सबको उसका मन मस्तिष्क ग्रहण कर लेता है। हम आंखें बंद करके यदि सोचें कि संसार कुछ नहीं है, हमारा ये शरीर मिट्टी का पुतला है, हम ये नहीं हैं, हम तो परम धाम में राज्य के चरणों में बैठे हुए हैं और हमारे राज्य कितने सुंदर हैं कि नाखून जैसे लगता है कि करोड़ों सूरज उसमें समा गए हों। राज्य के होठ कैसे हैं, दोनों गाल कैसे हैं, नासिका कैसी है, माथा कैसा है, घुघराले बाल कैसे हैं, गला कितना सुंदर है, हाथों की हथेलियां कैसी हैं, हथेलियों की लकीरें कैसी हैं, चरण कमल कैसे हैं। राज्य के एक एक अंग पर जब हमारी नजर जाएगी, श्यामा जी की नजर पर जाएगी, श्यामा जी की शोभा पर नजर जाएगी, तो वो शोभा हमारे हृदय मंदिर में बसती जाएगी। एक दिन ऐसा होगा कि संसार आपके हृदय से निकल जाएगा। अभी तो जब आप ध्यान में बैठते हैं तो क्या होता है, आपके मन में संसार बसा रहता है, कोई ना कोई बात याद आती है व्यवसाय की, नौकरी की, संगे संबंधियों की, क्योंकि आपने लाखों जन्मों से अपने चित्त में जो कचरा इकट्ठा कर रखा है वो तो निकलेगा ही। कपड़े में मैल कई दिन की पड़ी हो, जब उसमें साबुन लगाएंगे तो एक दिन तो साबुन लगाते समय आपके हाथ में भी मैल आएगी, लेकिन घबराइए नहीं, आपने कपड़े में जो साबुन लगा दिया है उससे मैल आपके हाथ में नहीं ठहरने वाली है। उसी तरह से जब आप चितवनी करते हैं तो चितवनी की प्रेम की अग्नि से पूर्व के सारे संस्कार बाहर निकलते हैं, तो आप घबरा जाते हैं कि ये तो मन ही भागता रहता है। मन तो भागेगा, मन पक्षी तबलक उड़े, विषय वासना माय, प्रेम बाज की चपट में जब लग आया ना। जैसे बाज पक्षी को मार देता है, उसी तरह से मन रूपी एक पक्षी है। कब तक संसार में भागता रहेगा? जब प्रेम रूपी बाज उसको मार नहीं देता। जब आपके अंदर प्रेम आ जाएगा तो 24 घंटे आपको केवल राज्य ही अच्छे लगेंगे, राज्य की शोभा आपके दिल में बसी रहेगी। जैसे आपने अपनी आंखें बंद की, राज्य की शोभा आपको झलकनी शुरू हो जाएगी। लेकिन जब तक प्रेम नहीं आता तब तक आपको प्रयास करना होगा। और प्रेम लाने के लिए क्या करना पड़ेगा? अपने मन को शांत बनाइए, हृदय को कोमल बनाइए, शुष्क नहीं, प्रेम से भरा, सात्विक बनाइए। यदि आप मिर्च खाते हैं, यदि आप लहसुन प्याज खाते हैं, तामसिक गरम मसाले खाते हैं, तो आपका मन चंचल रहेगा। आप राज्य का एक तरफ ध्यान करेंगे, फिर कोई ना कोई दूसरी बात आ जाएगी, आपका शरीर भी हिलता हिलता डुलता रहेगा। फिर आप चितवनी को ही दोषी दोष बना देंगे, दोष दे देंगे कि चितवनी करने से कोई फायदा नहीं है, कुछ अनुभव नहीं होता। अनुभव यदि करना है तो मन को इतना कोमल बनाइए कि जब राज्य का आप ध्यान करने बैठ जाएं तो संसार अपने आप हमारे हृदय से निकल जाएगा। कुछ दिनों के लिए मन भागेगा, इसको घबराना नहीं है। ये स्थिति वैसे ही है जैसे कपड़ा धोते समय हमारे हाथ में लगने वाले मैल की होती है। काली मैल को देखकर हम घबरा जाएं कि कपड़े से काली मैल निकल रही है, तो साबुन लगाया ही तो इसलिए गया है। जब तक साबुन नहीं लगाया गया था मैल दिखती तो थी, लेकिन निकलती हुई मैल नहीं दिखती थी। अब आप ध्यान की अग्नि से, प्रेम की अग्नि से उस जीव के जन्म जन्म की मैल को निकालने में लगे हैं, तो कुछ दिनों के लिए मन भागेगा, विचलित होने की आवश्यकता नहीं। आपका यौवन किस काम में आएगा? शरीर की शक्ति किस काम आएगी? यदि आप खेत में फावड़े चला सकते हैं, ईंट ढो सकते हैं, सब कुछ कर सकते हैं, तो आधे घंटे एक घंटे का स्थिर होकर के बैठ नहीं सकते। जिस बैठने मात्र से आपको परम धाम का दर्शन हो, युगल स्वरूप का दर्शन हो, तो क्या मुश्किल है? केवल इतना ही तो करना होता है सृष्टि में। सर्वशक्तिमान अक्षरातीत को पाने के लिए केवल आंखें बंद करके थोड़ी देर बैठना होता है, अपना हृदय उनको सौंप देना होता है। मेरे प्राणेश्वर, मेरा रोम रोम आपका है, मेरा हृदय आपका है, मेरे हृदय में सिंहासन बना करके विराजमान हो जाइए। इत इत आओ तो कहूं बैठो बीच तखत। इंद्रावती जी की तरह आप पुकारिए कि मेरे प्राणेश्वर आपको आना ही पड़ेगा। आप सुना करते हैं, आओ जी वाला मारे घेर, आओ जी वाला। इसके भाव कितने ऊंचे हैं। आप भी पुकारिए, आओ जी वाला मारे घेर, आओ जी वाला, एक लड़ी परदेश मामुने मुखी नेका चल लिया। आप मुझे माया के अंधकार वाली इस रात्रि में छोड़कर कहाँ चले गए हैं? मेरे धाम हृदय में आकर के विराजमान हो जाइए। कितनी पवित्र, कितनी ऊंची प्रार्थना है। आप राज्य से प्रेम पूर्वक कहिए तो कि मेरे धाम हृदय में आइए, उनके एक एक अंग की शोभा को देखिए, फिर देखिए उसको देखने में कितना आनंद आता है कि सारा संसार फीका लगेगा।